अके तो लॉक्डाउन एक्स्टेंडेड और गाड़ी पड़े पड़े कबार बन गया भी ना इसको कहीं लेके जा सकते हैं नहीं कुछ कहीं जा भी नहीं पारे अज इतनी हमा चल रही है और लॉक्डाउन पर लॉक्डाउन एक्स्टेंड हो रहा है कार को वाश करने भी नहीं दे पारे और इसके उपर से ये गाड़ी भी पड़े पड़े असा लग़ा जंग पड़ जाएगा तो इसको अभी थोड़ा सा स्टार्ट करेंगे क्योंकि वह अजर अजर देडर जेए एक फटी से ज़ाधा रहता है तो टाइस पर माक्न पर जाते हैं फुरा रिवर्स करेंगे आगे की तरफ ले जाएंगे पीछे की तरफ ले जाएंगे तो यह बापस इसको वही पे पार्क कर देगे जहाँ पे पार्क्त है कि खर के सामने तो यह दोनों चीज़े मेंने फ्लिपकाट से ली है for the good luck and positive vibes तो फाइनली लॉक्डाउन और कई भी क्या सकते हैं लॉक्डाउन जो है खतम ही नहीं हो रहा और एक्स्टेंड पदा नहीं कब एंद होगा और गाड़ी भी पड़े पड़े कबार हो रहा है बतलब इसको कहीं लेके भी नहीं जा सकते और कुछ तो इसको हफते में एक बर इसको इंजन इसका स्राट करना पड़ता है कि डिजल गाड़ी है बैट जाता थायस पे भी marks आजाता है अगर कंटिनियूसली टाइम पे रहता है तो उसको हमने थोड़ा सा क्लीन किया कार वाश पे भी तो लेके नहीं जा सकते सारे शॉक्स बंद है और घर पे में पास वो उसका जो लिक्विड है वो है ने कार वाश का फतम हो गया तो उससे भी वाश ने कर पारे तो जास नॉर्मल वाटर से थोड़ा इसको वाश किया था एक हफ्ते पहले और देखते हैं थर्ड में को अगर लॉक्डाउन एंड होता है तो इसको वापस इसको कार वाश में देंगे यहीं पर पास में है तो अब इसको स्टार्ट करना है बत उसके पहले यह सीड पेल्ट बारना बहुत जरूरी है इताउट सीड पेल्ट चाहे मैं उतना भी आगे क्यों ना जाओ यह ताभी पीछे क्यों ना जाओ सीड पेल् इस बीट साउंड ये हैंडब्रिक अभी भी आक्टिव नहीं है तो इसलिए बीट साउंड हो रहा है तो इसको प्रेंसीट को अजस्ट कर लेंगे इस बीट सामने गाड़ी है तो मैं इसको सामने लेके नहीं जा सकती तो मुझे रिवर्स जाना है इसलिए मुझे पर रिखना पड़ेगा ठीक साउंड यह अपसुद्ली फाइन लेट स्टार्ट एसलिए बात बहुत लग लग रही है पर राम इसलिए बात लिईक बात बात बड़ेगा देखना पैस कुछ तो मैं आपसुद्ली फ्रेश बड़ेगा बात रिवर्स प्रेंगे रिभ्रेंग यह हमारे घर का एक छोटा सा सामने रोड है काफी लंबा रोड है तो में रोड शुडू हो जाता है भी यहां से में डोड पर जाना अलाव नहीं है तो रिवर्स कर लिया अब सामने जाके वापस से पार्क कर देंगे तो इतना हफ्ते में एक बार करना पड़ता है हम लोग को लिकर फिर जो काड़ी है इसका एंजिन जो है वो रणिंग होना चाहिए और बैठा रहेगा तो फिर वो बाद में प्रॉब्लम हो सकता है तो इस मोरल का एंजिन डिस्प्लिस्मेंट है 1462 cc और इसका फिलहाल एवरेज माइलेज है 22-24 पर अभी तक आया नहीं है तो स्टे हमने एक चकर मार लिया है आई थिंक एक हपते का काम हम दो को ने कर लिया है लेट्स होब कि थर्ड में को लोगडाउन एंडो और फिर इस काड़ी को लेके मैं निकल पाऊ तो बेसिकली इसमें दो कंपार्टमेंट है सामने की तरफ एक उपर और एक इस तरह से नीचे तो अभी तो इसमें पूरा कच्छा भरा हुआ है यह का सेटिंग है फ्रम कूल तो हॉट बढ़ाने का और कमाने का और यह आपको किस डिरेक्शन में चाहिए पैर की तरफ उपर की तरफ राइट लेफ यह है फॉग लाइट और विंशील्ट सेटिंग्स दो एर बै पड़े त्टिंग तो इसमें फ्रम एंफ एंफ प्ले यूसपी और ब्लुटूथ का फैसलिटी है और यह चार्जर केबल जिसमें यू का चार्ज यूर अंड्रॉइड अज वेल आपका अप्ल का गर है या आपका दूसरा पिंद चार्जर है तो वो भी इसमें है तो आल- आपके पास है तो आप उसमें यूस कर सकते है यह रिमोट है जिसकी जरूरत नहीं पड़ती तो इसको हमेशा नीचे की दरफ ही रखते है लॉक और विंटर लॉक स्क्रीन का है पो एंड इस इस दो मिरर सेटिंग लेफ्ट और राइट में जब आपको रिवर्स करना होता ह है उसे साब से इसका बैक कंपार्टमेंट ही है लगेज कंपार्टमेंट भी काफी बड़ा है एक इंसान पूरा फिट आ जाएगा इसके अंदर अच्क्छ में तर्फी में लिए पाल आपको लॉक्डान एप एक रिविए लॉप श्रॉप बड़ाएट रिख प्रॉडफन च्टार ड़्क्ट वड़ा है लॉड इस सब्सक्राणनल तब लात्ट टीप चार्य लॉड साब थैक्तानषी को बाइट आपको अप्स्टर